आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और BIOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, the question is, यहाँ पर क्या किया गया कि X की रिएक्शन कराई गई कराई जा रही है C H three M G B R से और वाटर की रिएक्शन कराने के बाद आपको कीटोन मिल रहा है। C H three C O C H three और साथ में अमोनिया गैस जो है इवॉल्व हो रही और साथ में M G O H B R जो है वो आपको मिल रहा है। तो हमको आइडेंटिफाई करना है X क्या होगा, ठीक है। सो हम लोग जानते हैं जब भी हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन कराते हैं तो होता क्या है कि जो भी कार्बन एटम्स इसमें रहते हैं और इसकी रिएक्शन क्या है इसमें होती है, तो ये कार्बन एटम्स और इसके कार्बन एटम्स मिला के आपका प्रोडक्ट बनता है। मतलब यहाँ पर तीन कार्बन एटम्स आ रहे हैं हमारे कीटोन में और साथ में अमोनिया गैस इवॉल्व हो रही है। जब अमोनिया गैस इवॉल्व होती है ऐसा प्रोडक्ट जो है वो आपका C triple bond N group ही होगा, तभी आपके अमोनिया गैस जो है इवॉल्व होती है, ठीक है। अब दूसरी बात ये हुई कि यहाँ पर आपका कार्बन एटम्स जो है वो आपका क्या होना चाहिए, आ, आपका टोटल जो है वो आपका यहाँ जितने आ रहे हैं उतने यहाँ पर होने चाहिए। तो रिएक्टेंट साइड में तो यहाँ कार्बन एटम जो है ये आपका एक इधर है और यहाँ पे कितने होने चाहिए, दो होने चाहिए, क्योंकि तभी आपका प्रोडक्ट जो है तीन कार्बन एटम्स का बनेगा, ठीक है। जो कीटोन है वो तीन कार्बन। अब अगर हम बात करें कि अपने ऑप्शन की, तो ethyl cyanide, so ethyl cyanide होता है सी एच थ्री और C H two C triple bond N. इसमें C triple bond N group तो है, लेकिन हमें कार्बन एटम चाहिए टू का, क्योंकि जो X में कार्बन एटम्स आने चाहिए वो टू कार्बन एटम्स आने चाहिए, क्योंकि तभी हमारा प्रोडक्ट जो है थ्री कार्बन एटम्स का बनेगा, क्योंकि एक कार्बन एटम्स आपके ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में है। इसका मतलब हुआ हो गया कि ए जो है ये कैंसिल हो जाएगा। इसके बाद ethyl chloride, so ethyl chloride जो है C two H five C L, दो कार्बन तो है, लेकिन हमें क्या चाहिए, दो कार्बन के साथ आपका सी ट्रिपल बॉन्ड एन वाला ग्रुप चाहिए, तो ये ऐसा नहीं है, ठीक है। इसमें अमोनिया गैस इवॉल्व ही नहीं होगी, ठीक है। सो ये जो है ये आपका कैंसिल हो गया। इसके बाद आते हैं इथेन नाइट्राइल, और इथेन नाइट्राइल होता है C H three C triple bond N, तो C triple bond N contain कर रहा है, दो कार्बन है इसमें, इसका मतलब ये हो जाएगा। इसके बाद मीथेन नाइट्राइल मतलब एच सी एन, इसमें एक ही कार्बन एटम, सो ये नहीं बनेगा, ठीक है। अब मैकेनिज्म कैसे हो रही है वो मैं दिखाता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम इथेन नाइट्राइल मतलब C H three C triple bond N ले रहे हैं और यहाँ पर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन कराना है। सो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में जो मैग्नीशियम होता है, ये मैग्नीशियम जो है मेटल है, मेटल क्या करते हैं पार्शियल पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर कंपाउंड में कंटेन करेंगे। सो यहाँ पर आपका जो है ये जो बगल वाले मतलब ये ग्रुप लगे हुए तो ये पार्शियल नेगेटिव चार्ज कंटेन है, ये भी partial so partial negative charge contain करने की वजह से it will act like a nucleophile, so it will attack on this carbon atom और ये जो है ये आपका बॉन्ड टूट जाएगा। तो यहाँ से आपका आया C A C H three C, यहाँ डबल बॉन्ड एन और यहाँ पे आपका सी एच थ्री ने अटैक किया था और नाइट्रोजन के ऊपर क्या आ जाएगा minus charge. So it will abstract the proton from the आपका वाटर मॉलिक्यूल से क्या करेगा, प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा। सो प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट करने के बाद क्या बनाएगा आपका, C H three C double bond N H और यहाँ सी एच थ्री, ठीक है। और नाइट्रोजन के ऊपर है lone pair, so it will abstract the proton from the, uh, water. So, uh, मतलब ये क्या करेगा, प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा। प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट करने के बाद क्या बनाएगा, C H three C double bond N H two plus हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपका सी एच थ्री था ही। अब क्या करेगा, वाटर मॉलिक्यूल था ही हमारे पास, क्योंकि हमको हाइड्रोलिसिस करानी है, ठीक है। सो, अ, ये क्या करेगा, वाटर मॉलिक्यूल के पास जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के पास लोन पे, so it will attack on this carbon atom, और ये जो आपका बॉन्ड है ये इस तरीके से टूट जाएगा। सो, क्या बना आपका, देखते जाइए यहाँ पर, यहाँ पर आ गया आपका ओ एच और ये एच और ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। और यहाँ से आपका सी एच थ्री और ये जो है ये आपका एन एच टू, ठीक है। सो नाइट्रोजन के ऊपर अभी भी लोन पेयर है। अब क्या होगा कि यहाँ पर देखो ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आना अनस्टेबल, सो जब ये क्या करेगा, आ, अपना प्रोटॉन जो है लूज करेगा, मतलब रिमूवल ऑफ प्रोटॉन होगा। जब यहाँ से रिमूवल ऑफ प्रोटॉन है, इसके पास लोन पेयर है, so it will abstract the proton, और सो ये बना लेंगे आपके क्या, C H three C O और यहाँ पर आपका क्या है ये एच और यहाँ पे हो जाएगा आपका एन एच थ्री प्लस हो जाएगा, ठीक है। और साथ में क्या है आपका इधर पे सी एच थ्री, ठीक है। अब क्या होगा कि यहाँ पर इस तरीके का प्रोडक्ट बन गया। सो ये जो बॉन्ड है ये आपका मतलब जो, अ, ये है ये इस तरीके से इधर शिफ्ट हो गया, और जब यहाँ शिफ्ट होगा तो कार्बन के ऊपर पांच बॉन्ड बनने शुरू हो जाएंगे। पांच बॉन्ड बना नहीं सकता कार्बन, सो ये क्या है, इसको अपना एक बॉन्ड तोड़ना पड़ेगा। सो जो आपकी अमोनिया गैस है वो आपकी इवॉल्व हो गई और यहाँ से बन गया आपका सी एच थ्री और C double bond O C H three, मतलब ये आपका बन गया कीटोन और ये हो गया आपका एसीटोन, ठीक है। सो ये है आपकी मैकेनिज्म। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।